नमस्कार दोस्तों, राजनीति की बातों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त dharmender kanwari। दोस्तों, कुल आठ लोग haryana से संविधान सभा के सदस्य बने थे। चौधरी ranbeeer singh hooda, पंडित ठाकुर दास भार्गव, मास्टर नंदलाल मगोजी और लाला देशबंधु गुप्ता और चौधरी निहाल सिंह तक्षक पर हम बातचीत कर चुके हैं। उनके वीडियो उपलब्ध हैं, आप जाकर देख सकते हैं। आज जो छठे सदस्य हैं और आज़ादी के बाद पूर्वी पंजाब के जो पहले मुख्यमंत्री बने थे डॉक्टर गोपीचंद भार्गव, उन पर बात करेंगे। डॉक्टर गोपीचंद भार्गव जी का जन्म 8 मार्च अठारह सौ उनासी को उच्चवर्गीय ब्राह्मण मुंशी बद्री प्रसाद जी के घर में सिरसा शहर में हुआ था और डॉक्टर भार्गव का संबंध मूल रूप से कैथल जिले के सिमला गांव से था। वहां से इनके पूर्वज रेवाड़ी गए और किन्हीं कारणों से दादा पंडित कन्हैयालाल जी सिरसिया में रहने के लिए आ गए, लेकिन गोपीचंद के जन्म के बाद मूल रूप से हिसार में बस गए। आपके भाई ठाकुरदास भार्गव भी संविधान सभा के सदस्य रहे और गोपीचंद भार्गव जी ने मैट्रिक शिक्षा हिसार से 1905 में पास की और 1907 में डीएवी कॉलेज लाहौर से इंटर और किंग एडवर्ड कॉलेज से 1912 में एमबीबीएस की डिग्री ली। 1913 में लाहौर में ही डॉक्टरी का अभ्यास करना शुरू कर लिया, लेकिन किस्मत ने सियासत के दरवाजे उनके लिए खोल रखे थे। 1913 में सरस्वती देवी से उनकी शादी हुई। एक पुत्र फतेहचंद और पुत्री रुक्मिणी देवी हुई। पहली पत्नी के निधन के बाद उन्होंने अपनी साली यानी कि दिलभर देवी से शादी की 1926 में। रोलेट एक्ट के विरोध में असहयोग आंदोलन में बढ़ चढ़कर डॉक्टर गोपीचंद भार्गव जी ने हिस्सा लिया और 4 दिसंबर 1921 को लाला लाजपत राय के साथ गिरफ्तार हुए और 1923 में पुनः लाला दुनीचंद लाहौर के साथ गिरफ्तार हुए। 30 अक्टूबर 1928 को लाहौर में साइमन कमीशन का विरोध करने के कारण लाला लाजपत राय जी के साथ वो फिर से गिरफ्तार कर लिए गए। भगत सिंह जी भी लाहौर जेल में उस समय बंद थे और डॉक्टर भार्गव भी लाहौर की दोनों जेलों में नेहरू के साथ बंद रहे। सविनय अवज्ञा आंदोलन के तहत 1930-1933 में फिर से उनको गिरफ्तार किया गया और व्यक्तिगत सत्याग्रह में अक्टूबर 1940 में फिर से उनकी गिरफ्तारी हुई। भारत छोड़ो आंदोलन के तहत अगस्त 1942 में एक बार फिर से उनको जेल की सलाखों के भीतर कर दिया गया। सियासत में उनका योगदान था दोस्तों। 1921 में लाहौर जिला कांग्रेस समिति के वो सेक्रेटरी रहे। उन्नीस सौ बाईस में वो प्रधान बने और उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में स्वागत समिति के महासचिव थे। 1927 में पंजाब विधानसभा के सदस्य बने और उन्नीस सौ उनतीस तक वो वहां रहे। 1937 में पंजाब विधानसभा के लिए फिर से चुने गए और विपक्ष के नेता वो बने। 1946 में पंजाब विधानसभा के सदस्य के चुनाव हुए और पंजाब विभाजन कमेटी के वो सदस्य बनाए गए।
अब बात करते हैं सविंधान सभा में उनके चयन की। ब्रिटिश भारत की सविंधान सभा में 1946 में आपका चयन हुआ था और पंजाब के कुल 23 सदस्यों में आप शामिल थे। आपने सविंधान सभा के विवादों में कोई खास दिलचस्पी नहीं दिखाई और देश की आज़ादी के बाद पूर्वी पंजाब के प्रथम मुख्यमंत्री आप बने। उन्नीस सौ बावन में कांग्रेस पार्टी छोड़ दी और आचार्य कृपलानी द्वारा बनाई गई किसान मजदूर प्रजा पार्टी में आप चले गए। लेकिन उन्नीस सौ सत्तावन में पंडित नेहरू की अपील पर कांग्रेस में दोबारा से शामिल हुए और कैरो सरकार में वित्त मंत्री बन गए। खादी क्षेत्र में आपने बहुत काम किया। गांधी निधि पंजाब व पंजाब हरिजन सेवक संघ के आप प्रधान रहे और अनेक सामाजिक संगठनों के साथ जुड़े रहे। अखिल भारतीय किसान संघ और भूदान आंदोलन से भी आपने जुड़कर समाज और देश हित में काम किया। haryana बनने के एक महीने बाद 26 दिसंबर 1966 को चंडीगढ़ में डॉक्टर गोपीचंद भार्गव जी का निधन हो गया दोस्तों। तो ये थी डॉक्टर गोपीचंद भार्गव जी की एक संक्षिप्त सी जानकारी। इस तरह की जानकारी में सबसे बड़ी दिक्कत ये आती है दोस्तों कि इनके बारे में लिखा बहुत कम गया है। आप कहाँ कहाँ से ढूंढ के निकालेंगे, आप चीज़ों को कैसे वेरीफाई करेंगे और कैसे संजोएंगे, ये बहुत बड़ी चुनौती इनमें होती है। इसलिए अगर आपको भी डॉक्टर गोपीचंद भार्गव जी की कोई भी जानकारी आपके पास हो तो आप ज़रूर comment करके जानकारियों को समृद्ध किया करें। इसके अलावा भी जितने वीडियो हैं, अगर उनसे संबंधित भी आपके पास कोई जानकारी है तो आप ज़रूर comment करके साझा किया करें। वीडियो कैसा लगा दोस्तों ये भी बता दिया करें ताकि हमारा हौसला अफजाई होती रहे। कल फिर हम अगले जो एक और सदस्य हैं उनके बारे में बातचीत करेंगे दोस्तों। शुक्रिया, नमस्कार।